सब्सक्राइब दोस्तों मैं तोड़ा सब्दा अपने यूटूब चैनल ते बहुत बहुत स्वागत करना हां दोस्तों आज दी इस वीडियो ते विच एसी सरकट दे मल्टीपल च्वाइस कोशन शेयर कर जा रहे हैं तो फ्रेंट्स वीडियो शुरू करने तो पहला अगर त इस चैनल त कनल थे नम्हें हो यह तक चैनल नू सक्राइब नहीं किता ता परिज पहला चैनल नो सब्सक्राइब करो देसे अरहल बैल आइकन ओद्राइब प्रेयो अर्टिव वीडियो थे नडिफ्क्रेशन तरट तक सब तो पहला पहुंक तक ALL वीडियो अचि लगी तत जड़ा की ठीक है गए, option है कि AC विच उच वोल्टेज पैदा किती जा सकती है, second option है, transformer दी मददनार AC वोल्टेज असानी नाल कटाई ते बदाई जा सकती है, number 2 है, AC ट्रांस्मिशन अते डिस्टिविशन सस्ती पहन दी है, क्योंकि इस नो उचे वोल्टेज ते ट्रांस् next है कि AC नो DC विच असानी नाल बदले आ जा सकता है, इस सारे ही इंपोर्टेंट पॉइंट हान AC दे, इस दा जो राइट आंसर है, option 4 है, last point है, इस सारे ही AC दे बारे इंपोर्टेंट पॉइंट हान, कि AC ते विच उच वोल्टेज पैदा किती जा सकती है, बिल्कुल राइ next, एभी सही है कि transformer दे मदद देनाल AC वोल्टेज नो असानी देनाल इनो कटा आते बदा सकते हैं, तीसरा point A है कि AC ट्रांसमिशन ते distribution जड़ी है, सस्ती पैंदी है, क्योंकि high voltage दे ट्रांसमिशन करते हैं, ते high voltage देनाल जड़ा करंट लो हो जन्दा है, और करंट लो होंदे जो conductor दा size है, और reduce होंदे है, और conductor दा size reduce होंदे कारण जड़ी cost है, transmission दी हो, कट जन्दी है, तो last point जड़ी देता है कि AC नो DC दे विच असानी देनाल बदले जा सकता है, ते option fourth is the right answer है, next question है, question number second है, जड़ी नाल चलन वाली रेल इंजन दी ट्रेक्शन मोटर केडी supply दे चल जड़ी है, जड़ी रेल इंचन होंदे, ओ DC होंदी है, AC होंदी है, जा दोना विच्चो कोई नी, जा अपरोक्त कोई भी नी, तुसी guess भी कर सकते है, उसे नाल नाल इसा आंसर, और इसा जो राइट आंसर है वाजी, DC, next question है, किसे सर्कट दा impedance किना चीजां ते निर्बर कर करदा है, और रिजिस्टेंस दे, इंड़क्टेंस दे, कपेस्टेंस दे, जा उपरोक्त सारे हैं विच्चो कोई तुसा जो राइट आंसर है जी, जड़ा impedance होंदे है, उन्होंसी जड़ दे नाल डिनोड कर दे है, और ए रिजिस्टेंस दे उपर, इंड़क्टेंस दे इंड़क्टेंस दे, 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 इंड करन देना दर्साही जा सकती है तो ऑप्शन सा डे कोल पहला पॉर्षन पहला पॉर्षन है जिसे विच्छे की आर्मस वैल्यू थे मैक्सिमुम वैल्यू इकल हों दिये यहां इस ऑप्शन है कि जड़ी आर्मस वैल्यू है ओजीरो पॉइंट सेवन पॉइंट सेवन जीरो सेवन यह मैक्सिम हों दिया यह वैल्यू हों दिया जी आर्मस वैल्यू इस दी जो वैल्यू दी कैल्कुलेशन है ओ तुसी कैल्कुलेट कर सकते हो बन वाइंडर रूट टू दे नल तो अंडर रूट टू दी वैल्यू अगर वन पॉइंट फॉर वन यहां सी तेनों जो तुसी डिवाइड कोरोगी इसी वैल्यू यह आजेगी 0.70 यह वैल्यू आजेगी 1 अन्डरू टू देनाल आर एमेस वैल्यू जिन्हों से किने रूट में स्क्वेर तेनों सी वन बाई अंडरूट टू देनाल दूसे यह वैल्यू फेक्टर जडिये कर सकते हो बड़ी असानी देनाल नेक्स्ट कोशन है कि AC अल्टरनेटिंग करेंट दी जड़ी फ्रीक्वेंसी है किन्या चीज्जां दे निर्बर कर दिये थे AC दे विच जड़ा AC यूज किते है तुसी अल्टरनेटर कह सकते हो अल्ट criter फ्रिक्वियंसी इन के पर डीपेंड करते है रोटर सीद दे पोल्रा गिंती ने तए और इस दो जो राइट ऑप्शन है ऐसी जाएक याड़ी रॉॉटर सीदे बुंती आटी पोल बस नम दो कि फर्मूर्ड उन दो है उबराबर होंदा है 120 F by P तो इदे विच्चो जो दो सी फ्रीक्वेंसी दी वैल्यू करणा है तो फ्रीक्वेंसी सा देख़ा जाएगी N S into P by 120 तो N S की यह सिंक्रोन स्पीड है एक इसी स्पीड दे और एक नंबर ओफ पोल ते डिपेंड कर दिया फ्रीक्वेंसी नेक्स्ट कोशन आगा है कि अल्टरनेटर ऐसी फ्रीक्वेंसी केड़े समीकरन देना दरसाई जा सक दिया थे सामने होने होने सी कैलकुलेशन की तक यह दी फ्रीक्वेंसी है ओ एन पी बाई 120 दे नाला सी जरसा सकते हैं तो उसी बेसिक फार्मूला यार तकना सिंक्रोन स्पीड सिंक्रोन स्पीड होन दिया N S 120 F Y P ते इदे विच्वेंसी पी दी वेली कड़नी है जा एफ फ्रीक्वे वाली मशीन अते 16 पॉला वाली मशीन द्वारा पैदा किती के फ्रीक्वेंसी दी अनुपात किन्नी होएगी देखो एक साइड दे आठ है एक साइड दे सोला एंड तो ही कटिंग करोगे आठ ते आजएगा आठ दुनी सोला ते रेशो आजएगी वन बाई वन रेशो टू ऑप्शन थर्ड इस दा राइट आंसर आजएगा नेक्स्कोशन है कोशन नमबर अठ है जिस दे विचे की आठ पॉल वाली मशीन दी रफ्तार जेकर अद्धी कर दिती जावे ते उस मशीन द्वारा पैदा किती जा रही इसी फ्रीक्वेंसी किन्नी होवेगी उन्नी ही रहेगी जा दुगनी हो जाएगी जा अद्धी रह जाएगी तो इस जो राइट आंसर है वो आजाएगा जी इसी जो फ्रीक्वेंसी है और किनी हो जाएगी अद्धी हो जाएगी, option second is the right answer है next question है, जिसे विचे किसे circuit दा, जो inductance है, उन्नों किस तरह दिरसाया जानता है ठीक है, inductance नो किस तरह दिरसाया जानता है तो inductance नो असी है, अथे xl लिख सकते हो, xl दे नाल, असी inductance नो कर दे है और xl is equal to 2πf3l, option third is the right answer आएगा next question number 10 है, जिसे विचे किसे circuit दा, capacitance नो अगर आँसी दखाना होए तो उस दा, जो formula दा, सदे को, जो right option आजएगा, option second आजएगा xc आजए अंदर साटे को, capacitance is equal to 1 by 2 by pi fc, is equal to 2, option second is the right answer आजएगा next question number 11 है, जिसे विचे है, शुद्र रिजिस्टीव सर्कट विचे करंट अती वोल्टेज दे विच जो फेस अंतर है, जो किन्ना होए अजएगा, जिस्टीव सर्कट है, अगर साट डेकॉल, अर जिस्टीव सर्कट है, तो उस दे विचे करंट अती वोल्टेज दा जो फेस अंतर है, डिफरेंस है, जो किन्ना होएगा जी जीरो हुद्ध है, option first is the right answer है, नेक्स्ट कोश्चन है अगर साथ एकोड इंडक्टिव सरकट है तो उस देवे जड़ा करंट आते वोल्टेज जड़ा फेज अंतर है तो किन्ना होएगा ऑप्शन पहला जीरो 90 डिगरी लीडिंग जा 90 डिगरी लेगिंग जा 120 डिगरी लीडिंग तो इस दा जो राइट आंसर है इंडक्टिव इच जड़ा साथ एंगल हो लेगिंग होंदे है इस दा ऑप्शन आजेगा थर्ड और कपैस्टिव इच लीड होंदे है तो उन्हें पता होना चाहिए अगर शुद्ध कपैस्टिव सरकट देविचे करेंट आती वूल्टिज फीज जो अंतर है किन्ना होएगा कोशन नमबर थर्टीन है और इस दा जो राइट आंसर है वह आजेगा जी लीडिंग 90 डिगरी लीडिंग ऑप्शन सेकंड इस दा राइट आंसर है नेक्स्ट है क कोशन नमबर 14 जिज दे विच चेकी अरजेस्टेंस अर्टी इंड़क्टेंस एकसा डेकोल अर्जिस्टेंस है और 1 साथ डेकोल इंड़क्टेंस है ओस सीरीज दे विच लगए रहा है तो इस दी जो इंपिडेंस यह जो केन्ना होएगा तो इस दा ऑप्शन तो उसीज़ स तो देश्व करेंदे विच इंपीडेंस नो सी जैट देना डिनोड कर दियां इस जिर्फ एक इंडक्टेंस है थे एक रिजिस्टेंस है इस फार्मूले देना ला सी शो कर सकते हैं आजेगा आर स्केयर प्लस इंडक्टिव और एक्टेंस है दा स्केयर नेक्स्ट कोशन है एससी साइकल देविच किन्या इलेक्टिकल डिग्रियां विच पूरा होंदा है एससी जड़ा साइकल है तो इस आप्शन आजेगा जी 360 360 साइकल देविच नेक्स्ट कोशन है सोला वैरी वरी इपोरेंट हिंदोस्तान दे विच्छ यानि कि इंडिया दे विच्छ एसी सिस्टम दी जी जी अटी फ्रीक्वेंसी है किन्नी उन दी है तुसी गेस कर सकदे हो इस रहा जो राइट ऑप्शन है 50 Hz, 60 Hz, 40 Hz, 50 MHz तो is the right answer आजएगा option first है 50 Hz is the right answer है next question है AC circuit दे विच ओम दा निजम किस तरह दर्साया जन्दा है very very important question है AC circuit दे विच जाबास्ती ओम दा निजम किस तरह दर्साया जन्दा है option first, option second, option third, option fourth guess को रोज़ी is the right answer is the right answer है option second, इज़े जड़ा current है वो आजएगा voltage वायसी और जिस्टेंस कर दे हैं लेकिन AC circuit बच किया जएगा impedance Z किया जएगा impedance next question नमबर अठार है जिस दे विच है कि हेट लिखे हैं विचो केड़ी क्वाइल सब तो वद current लवेगी जेकर voltage दे frequency वाद होवे 0.1 henry, 0.2 henry, 0.3 henry, 0.4 henry is the right answer है option first आजएगा next question है इक को वोल्टीज अदे frequency होवे ते capacity विच वाद current कौन केड़ा की जो capacitor हो लेगा 100 microfarad दा जहां 150 microfarad दा यह 200 microfarad दा जहां 250 microfarad दा जहां 250 microfarad दा जड़ा एक्स capacitor है वो सब तो वद current लेगा उस तो बाद है किसे AC सरक्त विच current दा बहा कोदों वाद तों वाद होवेगा जेकर सरक्ट देवेच इंडक्टेंस अते कपेस्टेंस दोनों बराबर होन जा इंडक्टेंस अते रिजिस्टेंस बराबर होवे जां कपेस्टेंस अते रिजिस्टेंस बराबर होवे यां कपेस्टेंस जीरो होवे तो इससा राइट आंसर आजेगा थी जोदों सा डेकॉल इंडक्टेंस ते कपैस्टेंस क्योंकि आसी उससे विच इंडक्टेंस माइनस कपैस्टेंस दा स्केर कर दे हैं और जो दो साड डेकोल इंडक्टेंस से कपेस्टेंस जेड़ी value है equal आजन दी है तो उस case वेच बद तो वध जड़ा current दा बहा हो हुद है एसी सरक्रट विच current दा बहा कोदो वध तो वध होवेगा जो दो inductance थे capacitance दोनों बराबर होनगी है option first is the right answer है next question है question number 21 है जिसे विचे cos 90 degree दी कीमत किन्नी हों दी है तो नो पता हो ना जी very simple question है और important question है cosine दे वे चासी power factor विचे cos theta use कर दी है cos 90 degree दी value तो नो पता हो नीचे दी cos 90 degree दी value हों दी है जी 0 और उस दो बाद है अगर cos 0 degree दी गल करीए ते cos 0 दी value किन्नी हों दी है जी 1 cos 0 दी value किन्नी हों दी है 1 तो इस जो right option है first है next question है question number 3 है जिसे विचे पावर फेक्टर किन्ना गलना दे निर्बर करदा है पावर फेक्टर circuit दे inductance दे circuit दे capacitance दे जा उपरवक्त दोहां दे जा इना विच्चों कोई भी नहीं ती इस जा right answer आजएगा power factor जेड़ा ओ circuit दे inductance दे capacitance दोहां दे निर्बर करदा है option third is the right answer आजएगा next question है question number 24 है जिस दे विचे है कि शुद्र रजिस्टेंस वाले सरक्ट दा power factor किनना होंदा है very very important question है कि अगर साथ दे को शुद्र रजिस्टेंस है उज़ा जेड़ा power factor है उज़ा power factor किनना होएगा जी अगर cos 0 ती जड़ी value हो किननी होंदी है 1 किननी होंदी है 1 तो power factor किनना होएगा option second is the right answer है next question है कि शुद्र अगर inductive circuit होएगा तो उज़ा जो power factor हो कि दे चोएगा lagging चोएगा one lagging zero lagging जहाँ zero leading जहाँ one leading तो उज़ा जो right answer है यह आजेगा जी option second आजेगा 25th दा second आजेगा zero lagging किस केसे वेच इंड़ीव केसे वेच और सेम ही question नीचे है capacitive circuit दे वेच जो power factor है ओ किन्ना होएगा 26th दे question दे वेच तो इसज़ा जो right answer है ओ किन्ना आजेगा जी leading उस दे वेच किन्ना होएगा leading करेगा capacitive किसे का नसी capacitor सरकट दे वेच लगाने है power factor नो बदा आन दे लेग next question है question number 27 है सरकट दा power factor lagging किस तरह बना जान दा lagging किस तरह बना जान दा inductance नो बदा आके जा inductance नो कट आगे capacitance नो बदा आके जा resistance नो बदा आके इस दा right answer है जो दो सी inductance बदा देने है तो सरकट दा power factor है lagging दे वेच हो जान दा next question है circuit दा power factor leading किस तरह बना जा सकता है inductance नो बदा आके inductance नो कट आके जा capacitance नो बदा आके जा capacitance नो बदा आके जा capacitor लगाने आसी capacitor नो बदा आके आसी जड़ा power factor लीडिंग दे विच लाके जा सकती है next question question 29th है जिससे विच्चे की power factor केड़ी machine ते निर्बर कर दा खप्तकार ने जड़ी machine लाई दे होंदी है ओदे ते यह supplier दी जा दोहां विच्चों किसे दी वी यह अपरोक्त विच्चों कोई भी नहीं तिस दा जो right answer है option first है जो खप्तकार ने जो भी अपना motor जहां कोई भी जो load लगाया हुंदे है उस दे उपर depend करदा है कि जो खप्तकार है उस दा जो load है किस तरह दा उस दा load जो है किस परकार दा है ते उस दा power factor है ओ खप्तकार दे उपर depend करदा है कि खप्तकार किस दा जो load है खप्तकार यूज किस तरह बदाया जा सकता है कपएस्टर पेरलल देविच लगाके यह बिल्कुल ठीक है दूसरा कपास्टर सीरीज लगाके नई तीसरा है। सिंख्रोंड मोटर δवरा। तो त्हफ्रेकें ड़ों तरिक्टियां देनाली बदा सकती है। पहला प्यर्ले डे बच जुदुर्व करेकें बडा है। एच और यह या देनालार पावर फैक्टी मोटर नल पडा सकती है। जिननीभी इंडस्टिया ऊधे विच मोटर यूज होन दिये और मोटर जो है इंडक्टिव लोड है और पावर फैक्टर नो बदांदे वास्ते नेक्स्ट क्योश्न है कि जड़ा पावर फैक्टर है किस दे इकल होन दैक्टि नमबर थाटी वन है तो पावर फेक्टर जड़ है किसे इकलो होंदा है वो होंदा है R by Z R by Z R होगी तो अटिकोल जिस्टेंस और Z की आगे तो अटिकोल इंपीडेंस R by Z नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 32 है जिसे विच है कि अल्टरेंट युनिटी पावर फेक्टर है 500 किलोवाट उरजा सप्लाई कर दा है जे कर पावर फेक्टर 0.6 लुक्त कंदता जावे तो किन्नी उरजा धी सप्लाई करेगाओ अगर 500 किलोवाट है तो यह जी जी डिय existem ना मल्टिप्लाई करता है यह आजाएगा जी तिन सो किलो वाट ऑप्शन फर्स्ट इस दा राइट अंसर आजाएगा एथी एगर साथ आप पावर फेक्टर वन होएगा तो वो किनी साथ नू आउटपुट देगा पान सो किलो वाट ही इस करन जीड़ा पावर फेक्टर है उन्हों नूं क्रीज करना बहुत जरूरी है नेक्स्ट कोशन है कोशन नंबर 33 है जिससे विच सिंगल फेस एसी सरकर देविच उर्जा किस समी करन दे नाल है असी कैलकुलेट कर दे हैं ऑप्शन तो अडिकुल है वी आई कोस फाई और वी आई बाई कोस फाई इस जो राइट आंसर है फर्स सिंगल इस यूज कर दे हैं वी आई कोस फाई नेक्स्ट कोशन है कोशन नंबर 34 है जिससे विच तीन फेस अल्टरनेटर दे विच किन्यां वाइंडिंगा हुन यह तीन फेस अल्टरनेटर दे विच किन्यां वाइंडिंगा हुन जी तीन वाइंडिंगा हुन जी तीन वाइंडिं सुन्दों किनना होंदा 120 डिग्री दा 120 डिग्री ऑप्शन सेकंड इस दा राइट आंसर है नेक्स्ट कोश्चन है कि जेकर तिन फेज ऐसी सरकट विच फेज अते न्यूटल देविच जिडी वोल्टेज है वो दोसो वोल्ट है तां फेज बिच आले वोल्टेज दोसो होवे तां फेज सां बिच आले आपसी वोल्टेज किननी आएगी कि जिसने ग्रप मुष्य वॉल्टेज है वागे जी दोसो उस वाद है कि फिजदी वोल्टेज हो किनी होगी जिससरा सी, Star Connection दी विच कर दे हैं कि जेडी सा devche jidise decol, Line Voltage उन दिया है यू 9 lign voltage उन दिया है face, sorry तुसी कियते कर दो face voltage first जेडी face voltage उन दिया है और line voltage by under root 3 उन दिया है ठीक है जी? line voltage by under root 3 इधे विच हो अगर आसी line voltage कर नहीं है तो इसी देख वीच्ट जटेगी यहां, टिकलव फेस वुल्टेज गुन्ह अंडरूट तेन, तोँ इधेल्द जो फेस वॉल्टेज यहां अथे कोशन नंबर 38 है जिसे विच है कि star connection दे विच line voltage अथि face voltage relation होने है कि जड़ी line voltage होंदी है ओ face voltage under root 3 होंदी है तो इतने दुसी कह सब्सक्राइब कि face voltage under root 3 होने है आसी formula देनाल calculate केता है कि जड़ी line voltage है ओ under root 3 into face voltage क्योंकि जो line voltage हो ज्यादा होंदी है face voltage जड़ी है कट होंदी है line voltage होंदी है और face voltage होंदी होंदी है और face voltage होंदी होंदी है 230 volt जोदा 230 volt नोहीं under root 3 देना multiply करांगे और 400 देक्वल आजांदी है इस कारण जो right option है option first is the right answer आजना है next question star connection देवेचे होर केड़ा तत केंदा सही होंदा है line current ते face current line current ते face current जड़ाए बराबर होंदा in case of star देवेचे next question है delta number 40 देवेचे delta connection देवेच की होंदा है इजे विच लाइंड वोल्टेज दे फेस वोल्टेज डेल्टा दा कनेक्शन इस तरह हुँदा जी डेल्टा दा कनेक्शन इस तरह हुँदा इजे विच लाइंड वोल्टेज दे फेस वोल्टेज जड़ी है इकल हों दिया, option first is the right answer आँखर आजएगा, next question है question number 41 है, जिस से विच cont Despite page 4 तार system विच किनिः तारा pest हुए ते चार तार तार सिस्प्टम दियो मिच किनिः तारा दियों जी, 4 तारा हु दियों, option last is the right answer आजएगा next question है, question number 42 है, जिस से विच है कि फेस चारतार सिस्टन में लाइट लोड दे किन्हें वख्रे सर्कट कित्पी जा सकते हैं तैन 2 ञासा निे들이 सांसे हरा अंशार की पावर दा समी करने हो कि दे नाद्र साय जन्द है ए अंडरूट 3 ऑप्शन 1st इस राइट अंसरा जाएगा अंडरूट 3 वी आई कोस फाई कोस फाई होगे साड़े कोजी पावर फेक्टर वी वोल्टे से आई करेंट नेक्स्ट कोशन है कोशन नंबर 44 जिसे विचे तिन फेस से चार तार सिस्टम वेच नूटल दियां किनियां किन तारा वं दियां तो न्ही ट्रह टार युदा होंधिया 먹고ा सब्ड Drum में होगे ए ईक्तार होंधिया Filth इस आउराइट आंसर आये नेक्स्ट शन है फ उर्टी ife Equ przyzd minister अल्टरनेटर दे विच किनिया तारा बार निकल दें। बॉट सुन निकल वालिया जाएं। तरिक्या देना जोड़ा जा सकता है। स्टार ते डेल्टा दोन देना जाएं। कोई नहीं, is the option third आजएगा 46 सा, कि star या delta ते नाला सी इसे जो connection है, वो कर दे हाँ next question है 47 जिसे विच केड़े connection विच neutral point कड़े आजा सकता है, is the right option है star point विच ही neutral point जड़ा हो निकल दा है next question है, single phase AC power विच उर्जा कड़न दा formula, single phase विच ओनली आएंदा, V.I. कोउस फाई ते option third is the right answer आजएगा question number 48 दा और next question है, question number 49 है, जिसे विच की AC circuit दी जड़ी power है केड़े यंतर दे नाल मापी जा सकती है M meter, volt meter, watt meter, power factor meter दे नोंसी माप सकते हैं, जी watt meter दे ना केड़े नहीं हम आप सकते हैं, watt meter दे नाल तो next question, question number 50 है जिसे विच्चे की thin phase AC circuit दे विच balance load circuit दी power किस विदी दे नाल मापी जा सकती है 1 watt meter method, 2 watt meter method जा 3 watt meter, जा 4 watt meter method दे राइट अंस राजएगी 2 watt meter method दे नाल असी जड़ी है, power measure कर सकते हैं, माप सकते हैं तो यह 50 question AC circuit दे ना सबनेट किते हैं अगर तो विडियो अच्छी लगी, विडियो लाइक को और शेर जुरू करना तनवाद जय हिंद कर दो झे दो बपते हैं जो अगरी जग은 कर दो दो जो